हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का OxfordStudyChannel के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम प्रश्नावली 4.6 का जो क्वेश्चन नंबर आपका 11, 12, 13 एंड 14 है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लास्ट तक जरूर देखना, ठीक है। 11, 12, 13 एंड 14 आज डिस्कस किया जाएगा। इसके प्रीवियस दो वीडियो बताए गए हैं, जिसमें से 1 टू 6 बताया गया है और 7 टू 10 बताया गया। अगर आपने वो वीडियोज़ को नहीं देखा तो उसको सबसे पहले आप जाएँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियोज़ को देखें, playlist में आपको सभी वीडियोज़ एक साथ मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप जरूर देखें क्वेश्चन, उन वीडियोज़ को, क्वेश्चन को, तो आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से 8 मार्क्स के क्वेश्चन पक्के हैं और सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही हैं इस एक्सरसाइज में। तो आशा करता हूँ आप ज़रूर देखेंगे या देखे होंगे तो इस, इस क्वेश्चन को समझेंगे फिर लगाएंगे, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि टेंथ और ट्वेल्थ के इसी प्रकार से वीडियोज़ आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं। चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11। देखना दोस्त, क्वेश्चन नंबर 11 आपके पास रहा है। इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर 1, इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर 2, इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर 3, ठीक है। वहाँ पर दो वेरिएबल्स थे ना, तो यहाँ पर लिख लेना दिए गए, दिया गया, ठीक है, दिए गए समीकरण निकाय। देखना दोस्त निकाय, ठीक है, two x plus y plus z equals to one, x minus का टू वाई माइनस का जेड बराबर three by two, three y minus का फाइव जेड बराबर नाइन, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखना दिए गए समीकरण, दिए गए समीकरण जो लिखते हैं आप, ठीक है, समीकरण निकाय को, निकाय को कैसे लिखते हैं, ए एक्स बराबर बी, ठीक है, के रूप में, के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है, के रूप में क्या हो सकता है, लिखा जा, लिखा जा सकता है, ठीक है। आगे क्या करेंगे, देखो अब क्या करेंगे, ए, ए यहाँ से निकालेंगे, ए कैसे आएगा वो देखना। ए मैट्रिक्स आपका हो जाएगा यहाँ पर 2, यहाँ पर हो जाएगा 1, यहाँ हो जाएगा 1, ठीक है, क्योंकि एक्स कॉफिशिएंट 2 है, वाई कॉफिशिएंट 1 है, जेड का कॉफिशिएंट 1 है। यहाँ पर एक्स का 1 है, वाई का माइनस का 2 है और जेड का माइनस का 1 है। देखो दोस्त यहाँ पर वाई का कॉफिशिएंट कुछ भी नहीं है, तो अगर कुछ भी नहीं है तो उसके लिए 0, सॉरी एक्स कॉफिशिएंट यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो एक्स, एक्स के लिए 0, वाई का 3 है तो 3 लिख लेंगे और जेड का माइनस का 5 है तो माइनस का 5 लिख लेंगे, ठीक है। अब हमें एक्स चाहिए तो एक्स क्या होता है, वहाँ पर एक्स और वाई था केवल केवल ना, यहाँ पर दो वेरिएबल्स यहाँ पर 3 है, एक्स भी है वाई भी है और बढ़ गया आपका जेड, तो जेड लिख लेंगे, ठीक है। अब देखो दोस्त बी, बी क्या है, कांस्टेंट टर्म, वहाँ पर 2 रहते थे लेकिन यहाँ पर 3 हो जाएगा, 1 3 बटे दो, और यहाँ तक कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कोई तकलीफ, कोई प्रॉब्लम कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है, कोई दिक्कत होगी। अब क्या करते हैं हम, अब जानते हैं नाउ, ठीक है। अब हम उतारते हैं कि क्या मॉड ए डिटर्मिनेंट ए सारणी के लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेना कि आर वन के अनुदिश किसी के अनुदिश भी कराएंगे उतना ही आएगा, तो हम लिख लेते हैं आर वन के अनुदिश प्रसरण, ठीक है, आर वन के अनुदिश प्रसरण कराने पर, प्रसरण कराने पर लिख लेना, ठीक है। अब देखो 2 हो जाएगा आर वन के अनुदिश, ठीक है, बचा क्या, देखो ये रो, ये रो और ये कॉलम आपका हो गया कैंसिल, बचा आपका केवल और केवल माइनस का 2, माइनस का वन और थ्री और माइनस का फाइव। यहाँ पर होता है क्या, माइनस होता है, वन हो जाएगा। आप देखना दोस्त यहाँ पर हो जाएगा, देखो इस तरह से, ठीक है, ये भाग रहा है भाई, क्यों रुक जा, ठीक है। देखो ये रो और कॉलम खत्म हो गया ना, क्या बचा, जो बचा वही लिख लो भाई। वन बचा, जीरो बचा, माइनस का वन बचा, माइनस का फाइव बचा, प्लस का वन। अब देखो क्या क्या, देखो ये रो, ये कॉलम और ये रो, ठीक है, कैंसिल हो गया, बचा जो आपका वही हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा, वन माइनस का टू, जीरो और थ्री। यहाँ तक कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब मॉड देखो ये सब चीज़ें आप जानते हैं पहले ही, मैंने सबको सब चीज़ें बता दी, ठीक है। पाँच दुनाई दस हो जाएगा, ये माइनस, ये यहाँ माइनस आता है प्लस कर देगा, तीन एक कम तीन हो जाएगा। यहाँ माइनस का वन हो जाएगा, देखो एक पच्चीस पाँच माइनस का पाँच हो जाएगा, माइनस पाँच प्लस का जीरो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, एक प्लस का एक हो जाएगा, एक तिहाई तीन, ये माइनस यहाँ माइनस रहता है प्लस का जीरो, ठीक है। अब देखना मॉड जो होगा वो दो गुणे दस तीन तेरह हो जाएगा। और देखना दोस्त ये माइनस ये माइनस प्लस कर देगा और एक पच्चीस पाँच हो जाएगा और यहाँ एक तिहाई तीन हो जाएगा। आगे क्या करेंगे, तेरह दुनाई छब्बीस प्लस का पाँच प्लस का तीन, तो कितना हो जाएगा छब्बीस और पाँच इकतीस और तीन चौंतीस, ठीक है। तो मॉड इज इक्वल्स टू कितना आ गया, थर्टी फोर आ गया, नॉट इक्वल टू जीरो है, तो यहाँ पर आप लिख देंगे अतः जो आपका ए है वो व्युत्क्रमणीय है, ठीक है। क्या है, व्युत्क्रमणीय आप भी है, ठीक है, तो व्युत्क्रमणीय है और इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व है, और इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व है, ये लिख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर तो आपका क्वेश्चन आगे बढ़ेगा, व्युत्क्रम का अस्तित्व है, व्युत्क्रम का क्या रहेगा, अस्तित्व है। आगे क्या करेंगे, अब हम निकालते हैं एडजॉइंट ऑफ ए, वो कैसे निकलेगा यहाँ पर देखना है। एडजॉइंट ऑफ ए को हिंदी में क्या कहते हैं, साखंड, ठीक है, साखंडज लिख लेना, साखंड निकालेंगे अब हम, साखंड, ठीक है। साखंड भी आप निकालना जानते हैं कैसे, इसी के प्रयोग से देखो कैसे, ए वन वन, ठीक है, ए वन वन तो कैसे निकालेंगे, तो जोड़ने पे कितना आ रहा है, दो आ रहा है ना, सम है तो आगे प्लस लग जाएगा, रो और कॉलम जीरो हो जाएगा, जो बचा आपका टू बचा, माइनस का टू बचा, माइनस का टू बचा, थ्री बचा, माइनस का वन और माइनस का फाइव। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या देखो प्लस आगे कोई दिक्कत नहीं, दो पच्चे दस हो जाएगा, ये माइनस यहाँ माइनस प्लस कर देगा, तीन एक कम तीन बराबर तेरह। ए वन टू, देखो जोड़ने पे तीन आ रहा है, विषम का है तो आगे माइनस लगा दो भाई। ये देखो रो और कॉलम जीरो, एक बचा, जीरो बचा, माइनस का एक बचा, माइनस का पाँच बचा। आगे क्या हो जाएगा देखना, माइनस तो लगेगा ही, ठीक है, एक पच्चीस पाँच प्लस का जीरो, तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव प्लस का, क्योंकि ये माइनस ये माइनस प्लस कर देगा, ठीक है। आगे देखना A one three, A one three क्या हो जाएगा, तो जोड़ने पे चार आ रहा है, आगे प्लस लगा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, रो और कॉलम जीरो हो जाएगा, वन जीरो माइनस का टू और थ्री, ठीक है। आगे क्या होगा वो देखना, प्लस हो जाएगा, एक तिहाई तीन प्लस का ज़ीरो बराबर कितना, तीन ही हो जाएगा। अब जब ए टू वन की बात दूसरा रो और पहला कॉलम, तो देखो ये दूसरा रो हो जाएगा, पहला कॉलम, ठीक है, ये हो जाएगा। माइनस लगाएंगे क्योंकि तीन आ रहा है जोड़ने पर, विषम है तो एक बचा, एक बचा, तीन बचा और माइनस का पाँच, जो बचा वो जल्दी से लिख लिया करो, ठीक है, टाइम बर्बाद नहीं करेंगे। तीन एक कम तीन हो जाएगा, देखो पाँच तीन आठ, तो माइनस का आठ आएगा, ये माइनस रहेगा तो प्लस का आठ कर देगा, ठीक है। अब ए टू टू जब आप करेंगे तो देखो जोड़ने पे कितना आ रहा है, दो जोड़ने पे फोर आ रहा है, यहाँ पर हो जाएगा टू वन, यहाँ पर हो जाएगा जीरो माइनस का फाइव। आगे जब प्लस कर देंगे दो पच्चे दस माइनस का दस और ये हो जाएगा माइनस का जीरो, कोई प्रॉब्लम नहीं, माइनस का टेन हो जाएगा। अब हम करेंगे ए टू थ्री, दूसरा रो और तीसरा कॉलम ये हो जाएगा, जोड़ने पे पाँच आ रहा है, विषम है तो माइनस लगा दिया आगे, कोई दिक्कत नहीं, टू हो गया, वन हो गया, जीरो हो गया और थ्री हो गया। आगे क्या करेंगे वो देखना, माइनस थ्री टू जा सिक्स, सिक्स हो गया, माइनस का जीरो हो गया तो माइनस का सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये सब चीज़ें आप समझना। आप तीसरा रो पहले कॉलम पे चलेंगे तो प्लस लगा देंगे, तीसरा रो पहला कॉलम, ठीक है। वन आ गया, माइनस का टू हो गया, वन हो गया, माइनस का वन हो गया, माइनस का वन, ये माइनस यहाँ माइनस आता प्लस कर देगा तो कितना हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। और यहाँ पर देखो प्लस लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ भी लगा लो, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा वन। अब ए थ्री टू, देखो विषम है ना, पाँच आ रहा है ना, तो देखो ये रो ये कॉलम कैंसिल हो जाएगा तो माइनस लग जाएगा आगे, टू वन हो गया, वन हो गया, माइनस का वन हो गया, आगे भाई माइनस लगा लो, माइनस का टू हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा, जोड़ेंगे माइनस का तीन आएगा, आगे माइनस है तो प्लस का तीन हो जाएगा। अब जब ए थ्री थ्री की बात करेंगे तो प्लस हो जाएगा छः, क्योंकि देखो ये row row column zero, two one, one minus का टू हो गया, प्लस आगे लगा लिया, माइनस का फोर, माइनस का वन, माइनस का फाइव, ठीक है, ये हो गया। अब देखो एडजॉइंट ऑफ ए कैसे निकालते हैं, ठीक है, आपको पता है कैसे निकालते हैं। देखो कैसे, जब हम एडजॉइंट ऑफ ए जब निकालेंगे, देखो मैं एकदम एक्सप्लेन करके बताऊंगा इस क्वेश्चन को, मैं सभी चीज़ें बताऊँ लेकिन इसमें बताऊंगा एक्सप्लेन करके, इसके बाद थोड़ा शॉर्ट, ठीक है। A one one, A one two, A one three, A two one जो आपने निकाला है उसी का ट्रांसपोज होता है, ठीक है। ये जो साखंड है, साखंड जो आपने निकाला इसका ट्रांसपोज होता है, ठीक है। देखना A two one, A two two, A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री, इसी का क्या हो जाएगा, ट्रांसपोज हो जाएगा, ठीक है। तो एडजॉइंट ऑफ ए हो जाएगा, जहाँ पे रखा है, जिसे जो लिखे हैं यहाँ पे ए वन वन उसी के प्लेस पे रखो। देखो तेरह पाँच तीन आठ माइनस का टेन माइनस का छः, यहाँ वन थ्री माइनस का फाइव, ट्रांसपोज मतलब व्युत्क्रम, ठीक है। एडजॉइंट ऑफ ए निकलेगा तो क्या हो जाएगा वो देखना, तेरह पाँच तीन, इसको कॉलम में तेरह पाँच तीन कॉलम में हो गया, ये भी कॉलम में आठ माइनस का दस माइनस का छः, ये भी कॉलम में एक तीन माइनस का पाँच। देखना यहाँ पर एक चीज़ आपको समझ में आई होंगी कि जो आपने यहाँ पर क्या ये रो में लिखा था ना, देखो ये रो में लिखा आपने ना, फिर ट्रांसपोज करने पे क्या है ये देखो कॉलम में हो गया, देखो ये कॉलम में हो गया। आपने यहाँ पर लिखा था रो में, फिर ट्रांसपोज कराया तो कॉलम में आ गया। देखो ये भी चीज़ें आपने लिखा था रो में, ट्रांसपोज कराया तो कॉलम में आ गया। तो अगली बार से हम क्या करेंगे, पहले ही कॉलम में लिख लेंगे तीन तीन का पेयर बना के, कोई दिक्कत होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब देखना क्या होगा, फार्मूला आप जानते हैं, ठीक है, फार्मूला आप जानते हैं ए इनवर्स बराबर होता है one by mod A into में एडजॉइंट ऑफ ए, ये चीज़ आप जानते हैं, ठीक है। तेरह हो गया, आठ हो गया, एक, हाँ ठीक है, पाँच तीन माइनस का दस छः तीन और माइनस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखना फार्मूला आप जानते हैं ए इनवर्स बराबर one by mod A, mod A कहाँ निकाला आपने, ये देखिए मॉड ए निकाला, ये थर्टी फोर, ठीक है, थर्टी फोर लिख दो भाई। इसके बाद क्या हो जाएगा, एडजॉइंट ऑफ ए जो आपने निकाला तेरह आठ एक पाँच माइनस का दस तीन तीन माइनस का छः और माइनस का पाँच, ये हो गया, ठीक है। अब देखना आगे, ए इनवर्स तो आपका आ गया, ठीक है। अब देखना यहाँ पर जो आपने लिखा था ये, तो इसलिए क्या होता है, ए एक्स बराबर का बी होता है, तब एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बराबर हो जाएगा ए इनवर्स बी, इसी का हम यूज करेंगे, ठीक है। अब देखना एक्स तो आपका हो जाएगा, ए इनवर्स कहाँ है, देखो यहाँ पर आपने निकाला एक बटे थर्टी फोर, एक बटे चौंतीस, यहाँ आ गया तेरह, यहाँ आ गया आठ, यहाँ आ गया एक, यहाँ आ गया पाँच, माइनस का दस, तीन तीन, माइनस का छः और माइनस का पाँच। अब देखो दोस्त बी कहाँ है, बी तो अभी है खोजना थोड़ी है, देखो ये बी जो आपने कहा ये कांस्टेंट टर्म था, ये देखो, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा वन, यहाँ हो जाएगा थ्री बाई टू, यहाँ पर हो जाएगा नाइन, ठीक है, ये हो गया आपका। अब देखना आगे क्या करते हैं, गुणा एक बटे थर्टी फोर हो ही जाएगा। देखना तेरह एक कम तेरह लिख लो भाई। अब देखना आठ है, मल्टीप्लाई कराएँगे थ्री बाई टू से तो दो चौके आठ चार आ गया और चार तिहाई बारह हो गया, तो तुरंत भाई बारह लिख लो, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखो एक नौ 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 भी लिख लो, कोई दिक्कत नहीं। अब देखना पाँच एक कम पाँच हो जाएगा। अब देखना माइनस का दस है, गुणे में थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई कराना है तो दो पच्चे दस हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह, वो भी माइनस का पंद्रह, ठीक है। अब देखना तीन नौ नौ तरीका सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन, कोई दिक्कत नहीं, लिख लो। तीन एक कम तीन हो जाएगा। अब देखना माइनस का छः है, मल्टीप्लाई कराना है थ्री बाई टू से, देखो ये से दो तिहाई छः कट गया ना, तीन तिरिक का नौ, वो भी माइनस का नौ, क्योंकि आगे माइनस लगा था। ये देखो माइनस लगा है, माइनस लगा दो, पाँच नौ पैंतालीस, फोर्टी फाइव हो गया। आप इसको जब थोड़ा सा और सॉल्व करेंगे तो वन बाई थर्टी फोर देखना कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, देखना तेरह बारह कितना हो जाएगा, पच्चीस और पच्चीस और पाँच तीस और चार चौंतीस हो जाएगा, थर्टी फोर हो गया। अब देखना सत्ताईस, ठीक है, पाँच में से माइनस का पंद्रह जाएगा, माइनस का टेन आएगा, और माइनस का टेन में से, माइनस का टेन में से प्लस सत्ताईस जब घटाएंगे आप तो कितना हो जाएगा, ये आएगा सत्रह, वो भी प्लस का, ठीक है। अब यहाँ देखना क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, देखो ये माइनस से माइनस प्लस जुड़ जाएगा ना, तो यहाँ पर तीन माइनस का पैंतालीस पाँच पचास चार चौवन, ठीक है, फिफ्टी फोर हो जाएगा। जब घटाएंगे तो माइनस का फिफ्टी वन आ जाएगा। ये चीज़ें आप समझ पाए होंगे आशा करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर x बराबर हो गया आपका कितना, देखना थर्टी फोर, आपने डिवाइड लगाएंगे वन बाई फोर से, थर्टी फोर मल्टीप्लाई, मतलब सारे एलिमेंट मल्टीप्लाई होगा ना, तो देखो थर्टी फोर हो जाएगा, यहाँ भी सत्रह एक कम सत्रह, तो मतलब सत्रह बटे चौंतीस हो जाएगा, और यहाँ भी माइनस का इक्यावन बटे ये इक्यावन बटे, ठीक है, कितना हो जाएगा, थर्टी फोर हो जाएगा। क्या हो जाएगा आगे देखना, देखना x क्या है, x देखो x है, y है, z है, तो लिख लो भाई एक्स वाई जेड, जो आपका एक्स वाई जेड आया वो कितना आया, देखो यहाँ से चौंतीस से काट देंगे तो एक आएगा, सत्रह से काटेंगे देखो सत्रह से डिवाइड लगाओ, सत्रह का चौंतीस से, सत्रह एक कम सत्रह, सत्रह दूना चार, कितना आ गया, एक बटे दो आ गया। यहाँ पर देखना माइनस का फिफ्टी वन है, थर्टी फोर है, तो सत्रह से काटेंगे सत्रह तिया इक्यावन और सत्रह दुनाई चौंतीस, माइनस का थ्री बाई टू, तो एक्स बराबर वन, वाई बराबर मान एक बटे दो और जेड बराबर कितना ये आ गया। तो आशा करता हूँ कि एक्स बराबर आ गया एक, वाई बराबर आ गया एक बटे दो, जेड बराबर आ गया माइनस का तीन बटे में दो। तो आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, ठीक है। देखो तीन बटे दो है, दो है लिख लेना, ठीक है, दो है। अगर आपको चाहिए ना, देखो यहीं तक क्वेश्चन एग्जामिनर आंसर मांगता है, ठीक है, यहीं तक मांगता है। अगर आपको चेक करना है कि कैसे चेक करें, तो एक्स वाई जेड का मान किसी भी समीकरण में रख दो, एक दो या तीन में, ठीक है। तो अगर एक मतलब बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष किया जाता है तो आपका आंसर सही है, ठीक है। अब देखना दोस्त क्वेश्चन नंबर जो है कौन सा देखना, क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, ठीक है। पहले मैं लिख लेता हूँ एक बार। देखना दोस्त ये आपके पास तीन समीकरण दिए गए गए हैं क्वेश्चन नंबर बारह के, तो एक मान लो, दो मान लो और इसको तीन मान लो, ठीक है। X minus y plus z बराबर चार, two x plus y minus three z बराबर जीरो और x plus y plus z बराबर दो। यहाँ पर लिख लेना दिया गया समीकरण लिखा है, ठीक है। दिया देखो जैसे उसको किया था उस वाले क्वेश्चन को उसी तरह से सेम क्वेश्चन यही भी करना है, ठीक है। बस आपको केवल दिमाग लगाना है और समझते जाना, ठीक है। मैं एक ही क्वेश्चन सभी बताऊंगा इस लेक्चर में। तो यहाँ पर लिख लेना दिए गए समी, ठीक है, यहाँ पर लिख लेना दिए गए समीकरण निकाय को ए एक्स बराबर बी के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। अब क्या होगा ये देखना, ठीक है, आगे देखना क्या होता है, एक सेकंड देखना क्या हो जाएगा। ये आपका कहाँ से मिलेगा देखना, एक हो जाएगा, यहाँ पर माइनस का वन हो जाएगा, यहाँ पर वन हो जाएगा, यहाँ पर टू हो जाएगा, यहाँ पर वन हो जाएगा, यहाँ पर माइनस का थ्री हो जाएगा, ठीक है। आगे क्या होगा वो देखना, यहाँ पर वन, यहाँ पर वन, यहाँ पर वन, देखो वन बहुत मिल गया आपको, ठीक है। अब एक्स क्या होगा वो देखना, एक्स हो जाएगा एक्स वाई और जेड, और बी आपका क्या होगा, बी हो जाएगा जो कांस्टेंट टर्म है, फोर है, जीरो है और टू है, ये हो गया आपका, ठीक है। अब क्या निकालते हैं अब, अब हम निकालते हैं मॉड ए, मॉड ए निकालते हैं, तो यहाँ पर लिख लेना आर वन की अनुदिश, आर वन के अनुदिश प्रसरण कराने पर, तो यहाँ पर हो जाएगा वन, ये row column zero, one one, minus का थ्री वन, यहाँ पर देखो माइनस लगा है तो माइनस यहाँ पर होता है, माइनस माइनस प्लस कर देगा, वन हो जाएगा, रो कॉलम जीरो यहाँ पर हो गया टू वन माइनस का थ्री और वन, ठीक है। यहाँ पर होता है प्लस का, प्लस का वन लिख लो भाई, देखो रो और कॉलम जीरो हो गया, टू हो गया, वन हो गया, वन हो गया, वन हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। अब क्या होगा वो देखना, मॉड ए हो गया आपका वन, एक एक कम एक, और ये माइनस यहाँ माइनस होता है प्लस कर देगा, एक तिहाई तीन हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा, टू एक कम टू हो जाएगा, दो एक कम दो हो जाएगा, ये माइनस ये माइनस प्लस कर देगा, एक तिहाई तीन हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा, टू एक कम टू माइनस का एक, ठीक है, ये हो गया आपका। अब क्या होगा वो देखना, mod A is equals to देखना तीन एक चार एक कम चार, तीन दो पाँच एक कम पाँच, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो में से एक जाएगा एक, एक एक कम एक, ठीक है, तो प्लस का एक हो जाएगा, चार एक पाँच पाँच दस, तो टेन हो गया, नॉट इक्वल टू जीरो हुआ, तो यहाँ पर लिख लेना अतः जो, अतः ए, ठीक है, अतः जो हो जाएगा ए व्युत्क्रमणीय, अतः ए व्युत्क्रमणीय है और, और इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व है, और इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व है, ये हो गया आपका। अब हम क्या निकालते हैं, अब हम निकालते हैं सहखंड, ठीक है, क्या निकालेंगे, सहखंड निकालेंगे। देखो कैसे निकलेगा वो देखना, सहखंड निकालेंगे या किसे कहते हैं एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है, ये तो कहते हैं आप। ए वन वन कैसे निकलेगा देखना, ए वन वन जब निकालेंगे तो क्या हो जाएगा देखना, एक सेकंड एक सेकंड, ए वन वन देखो पहला रो पहला कॉलम कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या, देखो जोड़ने पे कितना आ रहा है, एक दो आ रहा है तो प्लस लिख लेना, Row column cancel, one minus का थ्री और वन वन, देखो सॉल्व करेंगे तो प्लस लग जाएगा, वन वन जा वन, और ये माइनस यहाँ माइनस लगता है प्लस का कर देगा, तीन एक कम तीन और तीन एक चार हो जाएगा, ए वन टू हो जाएगा, ठीक है, माइनस लग जाएगा क्योंकि विषम आ रहा है, देखो वन टू कैंसिल तो यहाँ पर हो गया टू वन और यहाँ पर हो जाएगा माइनस का थ्री और वन, तो माइनस लग जाएगा, दो एक कम दो हो जाएगा, ये माइनस कर देगा माइनस माइनस प्लस, तीन एक कम तीन, यहाँ पर हो जाएगा माइनस का पाँच।
ये हो गया आपका, ठीक है। आप क्या करेंगे देखना, यहीं पर निकाल लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको पेज, ठीक है, यहाँ पर देखना ए वन थ्री, तीन एक चार प्लस का हो जाएगा, row column zero two one one one, plus का लगा है कोई दिक्कत नहीं, टू माइनस का वन यहाँ पर हो जाएगा वन। अगर हम बात करें ए टू वन की तो माइनस आगे लग जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का वन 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 वन, ठीक है, आगे माइनस माइनस का वन माइनस का वन तो हो जाएगा दो। अब क्या करेंगे, ए टू टू की बात करेंगे, देखो प्लस का हो जाएगा, ठीक है, वन हो जाएगा, वन हो जाएगा, वन हो जाएगा, वन हो जाएगा, बहुत सही, ठीक है। देखना प्लस का हो गया वन माइनस का वन तो हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब देखना ए टू थ्री की बात करेंगे, माइनस लग जाएगा कि कोई दिक्कत नहीं, टू थ्री ये है, वन हो गया, माइनस का वन हो गया, वन हो गया, वन हो गया, देखो ये भी जीरो नहीं आएगा, एक एक कम एक, ये माइनस यहाँ प्लस कर देगा और एक कम एक हो जाएगा तो माइनस का दो हो जाएगा, ठीक है, माइनस का दो है। यहाँ पर बात करेंगे ए थ्री वन की, ठीक है, प्लस लग जाएगा, ये रो कॉलम जीरो माइनस का वन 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 माइनस का थ्री, क्या होगा वो देखना, तीन एक कम तीन, माइनस माइनस प्लस, कोई दिक्कत नहीं, वन माइनस का वन तो हो जाएगा दो। ए थ्री टू की जब बात करेंगे तो माइनस लग जाएगा क्योंकि तीन दो पाँच बीस में है तो आगे माइनस लगेगा। और ये देखो रो कॉलम जीरो तो वन हो गया, टू हो गया, वन हो गया, माइनस का थ्री हो गया। देखना माइनस लिख लेंगे, माइनस का तीन हो जाएगा और माइनस का दो हो जाएगा, हो जाएगा पाँच, ठीक है। आगे देखना ए थ्री थ्री प्लस हो जाएगा, ये row column zero one minus का वन टू वन, ठीक है, क्या हो जाएगा देखना प्लस लगा लेंगे, वन वन जा वन, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू, आ गया आपका थ्री। देखना दोस्त अगर आपको पहला Question याद हो तो मैंने आपको कहा था कि ये देखो चार पाँच, ठीक है, ये तीन का पेयर बना लो, ठीक है, तीन का देखो पेयर बन गया। एडजॉइंट ऑफ ए कैसे लिखते हैं देखना मैं बताता हूँ आपको, मैंने वहाँ पर आपको समझाया था एडजॉइंट ऑफ कैसे लिखते हैं कि हमको ट्रांसपोज ना कराना पड़े, ठीक है, मतलब दो तीन स्टेप ना करना पड़े। तो ये देखो ये चार माइनस का पाँच और ये एक, कॉलम में लिख लो चार माइनस का पाँच और एक, क्या करते हैं हम रो में लिखते हैं फिर ट्रांसपोज कराते वही बात होती, ठीक है। अब देखना ये टू जीरो और माइनस का टू, ये टू, ठीक है, तो इसको कॉलम में लिख लो टू जीरो माइनस का टू हो जाएगा। अब देखो ये तीन कॉलम में लिख लो, ये देखो, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है टू है, टू लिख लो, पाँच है, पाँच का लिख लो, और तीन है, तीन लिख लो। तो इस तरह से आपका एडजॉइंट ऑफ ए आ गया। अब आप फॉर्मूला जानते हैं, ठीक है, देखो आगे लिख लेते हैं भाई क्या हुआ, ठीक है, एक सेकेंड देखना फॉर्मूला हम क्या जानते हैं, फॉर्मूला जानते हैं ए इनवर्स बराबर क्या होता है, one by mod A इंटू में होता है एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है। तो ए इनवर्स जब हम निकालेंगे तो वन बाई मॉड ए कितना है देखना, one by mod A, mod A mod A, ठीक, कैसे देखो ये मॉड ए कितना निकाला, टेन निकाला था, ठीक है, तो हो जाएगा टेन, तो वन बाई टेन इंटू में एडजॉइंट ऑफ ए अभी जो हमने निकाला ये देखो फोर टू टू, ठीक है, माइनस का फाइव जीरो फाइव और वन माइनस का टू है, एक सेकेंड एक सेकेंड, माइनस का टू है क्या, देखिए एक सेकेंड रुक जाओ, माइनस का टू है और टू है, ठीक है, सही है, ठीक है। देखो एक माइनस का दो और तीन हो जाएगा। हमने एडजॉइंट ऑफ कितना लिखा है, फोर टू टू माइनस का फाइव जीरो फाइव और वन माइनस का टू थ्री। अब क्या होता है देखना, अब होता है कहाँ से, ये देखो जो आपका यहाँ रहता है क्या, ए एक्स बराबर बी, ठीक है, लिख लेना, इसलिए इसलिए क्या होता है ए एक्स बराबर बी होता है, तो यहाँ पर हो जाता है एक्स बराबर ए इनवर्स बी। अब एक्स तो एक्स रहेगा, ठीक है, अभी बाद में करेंगे। देखो ए इनवर्स आपने यहाँ पर निकाला, एक बट्टे एक बट्टे कितना दस है यार, दस है, ठीक है, चार है, दो है, दो हो जाएगा, माइनस का पाँच है, जीरो है, पाँच हो जाएगा, वन है, माइनस का टू है और थ्री है। अच्छा बी जो आपने निकाला था अभी कांस्टेंट टर्म यहाँ पर देखा था ना, देखो बी, बी ये देखो four zero two, B four zero two, ठीक है, तो फोर हो गया, जीरो हो गया, टू हो गया। आगे क्या करेंगे, एक बट्टे दस तो हो जाएगा, ठीक है, चार चौके चार चौके सोलह, ठीक है, सोलह हो गया, दो जीरो जीरो हो गया और दो दुनाई चार हो गया, देखो ये जीरो है, फोर हो गया। आगे क्या करेंगे, देखो पाँच चौके बीस तो माइनस का ट्वेंटी हो जाएगा, पाँच चौके बीस माइनस का ट्वेंटी, प्लस का हो गया जीरो और पाँच दुनाई दस हो गया, प्लस का टेन, ठीक है, एक चौके चार हो गया, माइनस का प्लस का जीरो, कोई दिक्कत नहीं, तीन दुनाई तीन दुनाई छः, प्लस का छः हो गया। आगे क्या करेंगे, देखो एक्स आपका कितना आएगा वो देखना, एक्स आपका आएगा एक बटे दस तो हो जाएगा, हम्म, सोलह चार बीस हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का, माइनस का हो जाएगा टेन, क्योंकि माइनस का बीस और प्लस का तो हो जाएगा कितना, माइनस का टेन हो जाएगा, ठीक है, और छः चार हो जाएगा दस हो जाएगा, ठीक है, छः चार कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। अब देखना दोस्त, ये जो एक्स है, एक्स आपका है क्या, देखो एक्स वाई जेड ही तो है, तो एक्स लिख लो, वाई लिख लो और जेड लिख लो। अब देखना बराबर, ठीक है, एक्स की जगह हमने लिख लिया एक्स वाई जेड। अब देखना ये बीस बटे में दस हो जाएगा, ये माइनस दस बटे में दस हो जाएगा और ये दस बटे में दस हो जाएगा। तो यहाँ पर जो आपका क्या आएगा, X Y Z, X Y Z जो आपका आएगा वो आएगा टू आएगा, देखो टू आएगा, माइनस का वन आएगा और वन आएगा। तो इसका मतलब x बराबर दो, y बराबर माइनस का एक और z बराबर एक, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख लेना x बराबर दो, y बराबर माइनस का एक और z बराबर कितना एक आ गया। तो आशा करता हूँ आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है। तो x बराबर दो, y बराबर माइनस कितना, क्वेश्चन नंबर बारह था, ठीक है, दो माइनस का एक और एक। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो अगर समझ में आया तो लाइक कर देना, ठीक है, लाइक कर देना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। देखो दोस्त क्वेश्चन नंबर थर्टीन कितना है, टू एक्स दिया गया है प्लस का तीन वाई प्लस का तीन जेड बराबर पाँच, एक्स माइनस का टू वाई प्लस का जेड बराबर माइनस का चार, टू एक्स माइनस का वाई और माइनस का टू जेड बराबर का तीन। एक बार मैं लिखता हूँ पहले क्वेश्चन। देखना दोस्त, ये समीकरण नंबर तीन आपके दिए गए हैं, तीन समीकरण दिए गए हैं, तो एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर हम ले लेते हैं। यहाँ पर लिख लेंगे कि दिए गए, दिया गया समीकरण निकाय, ठीक है, यहाँ पर लिख लेंगे दिया गया समीकरण निकाय। अब क्या हो जाएगा वो देखना, यहाँ पर लिख लेते हैं दिए गए समीकरण निकाय को, दिए गए समीकरण निकाय को ए एक्स बराबर बी के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है, ये हो गया आपका। अब देखना दोस्त, ए कहाँ से आएगा, वहीं से जहाँ से आपने निकाला था। देखो टू हो गया, थ्री थ्री, ठीक है, माई एक हो जाएगा, माइनस का दो हो जाएगा, एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा और माइनस का दो हो जाएगा। एक्स कहाँ से आएगा, देखो तीन वेरिएबल्स हैं एक्स वाई जेड, तो एक्स वाई जेड है भी, ठीक है। अब देखना बी क्या हो जाएगा वो देखना, बी हो जाएगा आपका पाँच माइनस का चार और तीन, कोई दिक्कत कोई परेशानी कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब देखना two three three one minus का टू हो जाएगा, थ्री वन माइनस, ठीक है। अब हम निकालते हैं क्या, नाउ अब हम निकालते हैं दोस्त कितना मॉड ए, यहाँ पर लिख लेना आर वन के अनुदिश, ठीक है, आर वन के अनुदिश प्रश्न कराने पर मॉड ए जब निकालते हैं, मतलब डिटर्मिनेंट ए जब निकालते हैं तो क्या हो जाता है, देखो टू हो जाएगा आगे, रो कॉलम जीरो माइनस का टू हो जाएगा, वन हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा, माइनस का टू हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा, यहाँ पर एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, एक हो जाएगा, माइनस का दो हो जाएगा, प्लस का थ्री हो जाएगा, यहाँ पर वन हो जाएगा, माइनस का टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा, ठीक है। मॉड ए देखना दोस्त क्या हो जाएगा आपका, टू हो जाएगा, दो दुनाई चार, ये माइनस यहाँ पर माइनस प्लस हो जाएगा, एक माइनस का तीन, माइनस का दो, माइनस का तीन, प्लस का तीन, माइनस का एक और प्लस का छः। समझ गए बात आप। मॉड ए टू इंटू में चार एक पाँच, पाँच हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा, माइनस का तीन दो नाई तीन दो पाँच हो जाएगा, प्लस का तीन और यहाँ पर हो जाएगा पाँच, ठीक है। मॉड ए आपका आएगा दो पच्चे दस, माइनस माइनस प्लस तीन पच्चे पंद्रह और प्लस का पाँच तिहाई पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस और दस चालीस, तो कितना हो जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए, वो आएगा forty. So adjoint of A नहीं मॉड ए, ठीक है, डिटर्मिनेंट आएगा फोर्टी, तो नॉट इक्वल टू जीरो है, तो यहाँ पर आप लिख लेना अतः ए व्युत्क्रमणीय है, ठीक है, व्युत्क्रमणीय है और इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व है, और इसके व्युत्क्रम का अस्तित्व है, ये लिखना है, ठीक है। अब हम निकालेंगे क्या, सहखंड। अब हम सहखंड निकालना जानते हैं क्या, एडजॉइंट ऑफ है, ठीक है, ये निकालना हम जानते हैं। कैसे निकालेंगे देखना, ए वन वन क्या निकालेंगे देखना, ए देखो जोड़ने पे कितना आ रहा है, दो आ रहा है तो सम है तो माइनस का दो, एक हो गया, माइनस का एक हो गया और माइनस का दो हो गया, दो दुनाई चार प्लस का ये माइनस ये माइनस प्लस कर देगा, एक कम एक हो गया, चार एक पाँच, यहाँ पर हो जाएगा एक वन टू तो माइनस हो जाएगा, ठीक है, एक तीन एक माइनस का दो, यहाँ पर हो जाएगा माइनस माइनस का दो माइनस का तीन और हो जाएगा पाँच। ए वन थ्री क्या हो जाएगा वो देखना, प्लस आगे लगेगा ही, वन माइनस का टू और थ्री और माइनस का वन, माइनस का वन हो जाएगा, ये माइनस प्लस कर देगा, तीन दुनाई छः कर देगा, यहाँ पर हो जाएगा फाइव, हम्म, ठीक है, पाँच पाँच पाँच, ठीक है। अब क्या करेंगे ये देखना, ए टू वन माइनस कर देंगे आगे, ये देखो रो कॉलम जीरो, थ्री हो गया, थ्री हो गया, माइनस का वन हो गया, माइनस का दो हो गया, यहाँ पर आएगा माइनस तीन दुनाई छः माइनस का छः, ये हो जाएगा माइनस, यहाँ पर हो जाएगा माइनस प्लस एक तिहाई तीन, तो अब क्या हो जाएगा देखना, माइनस आगे लगा है, यहाँ माइनस का तीन तो हो जाएगा प्लस का तीन। अब हम ए टू टू निकालेंगे, दूसरा रो और दूसरा कॉलम क्या हो जाएगा देखना, प्लस का तो आगे लगेगा ही, दूसरा दूसरा कॉलम देखो लास्ट लास्ट में दो तीन तीन माइनस का दो, दो दुनाई चार, तीन तरीका नौ, नौ चार तेरह माइनस का थर्टीन। आगे देखना क्या हो जाएगा, माइनस का थर्टीन हो गया। आगे देखना ए टू थ्री, आगे माइनस लग जाएगा, देखो टू थ्री है ना, ये टू थ्री है, टू है, यहाँ थ्री है, यहाँ थ्री है, माइनस का वन है, ठीक है, माइनस का टू और माइनस का नाइन तो हो जाएगा कितना, माइनस का तीन दो पाँच, आगे माइनस लग भी लग जाएगा तो हो जाएगा माइनस, यहाँ पर माइनस ग्यारह तो माइनस माइनस प्लस का ग्यारह। अब हो जाएगा ए थ्री वन, प्लस आगे लग जाएगा, थ्री वन है, देखो ये रो कॉलम जीरो, यहाँ पर हो गया तीन तीन माइनस का दो और एक, एक तीन एक कम तीन, ये माइनस यहाँ माइनस प्लस कर देगा, दो तीन छः कर देगा, छः तीन नौ हो जाएगा, ठीक है। ये सब चीज़ें अब आपको आ जानी चाहिए, बहुत ही आराम आसान है, ठीक है। थ्री टू हो जाएगा, माइनस लग जाएगा आगे, देखो ये टू हो गया, वन हो गया, थ्री हो गया, वन हो गया, ठीक है, माइनस हो जाएगा, दो एक कम दो माइनस का तीन, तो यहाँ पर हो जाएगा प्लस का वन, क्योंकि ये देखो घट जाएगा, माइनस का एक आएगा, माइनस का एक और आगे माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, ए थ्री थ्री निकालेंगे, प्लस हो जाएगा आगे, रो कॉलम जीरो, टू हो गया, थ्री हो गया, वन हो गया, माइनस का टू हो गया, आगे तो क्या हो जाएगा, प्लस लगाइए, कोई दिक्कत नहीं, दो दो नाइन चार माइनस का और माइनस का तीन, तो ये हो जाएगा माइनस का सेवन, माइनस का हो जाएगा सेवन। अब यहाँ पर दोस्त एडजॉइंट ऑफ ए लिख लेते हैं यहीं पर, अगर हम एडजॉइंट ऑफ ए निकालें, ठीक है, तो मैंने आपको बताया था कि देखो कॉलम में लिखेंगे रो के बजाय, क्योंकि हमको फिर ट्रांसपोज करना पड़ेगा, ठीक है। तो पाँच और पाँच और पाँच ये लिख लिया कॉलम में। अब देखना इधर क्या करेंगे, ये बचा है, ये तीन, ये माइनस का तेरह और ये ग्यारह, कॉलम में तीन माइनस का तेरह और ग्यारह, तीन माइनस का तेरह और ग्यारह किसमें लिख लिया, कॉलम में। ये नाइन वन माइनस का सेवन कॉलम में लिखो, माइनस नाइन वन माइनस का सेवन कॉलम में लिख लिया, ठीक है। अब क्या करेंगे ये देखना, देखना दोस्त, एक सेकेंड यार, गड़बड़ हो जाएगा हम क्या, नहीं नहीं देखना, बहुत बढ़िया, ठीक है, एक सेकेंड एक सेकेंड, देखना दोस्त, एडजॉइंट ऑफ ए आपका आ गया। अब हम निकालेंगे ए इनवर्स। फार्मूला आप जानते हैं one by mod A into में क्या होता है, एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है। तो ए इनवर्स कैसे निकलेगा वो आप जानते हैं, one by mod A, mod A आपने निकाला कितना, प्लस का चालीस, ठीक है, चालीस हो जाएगा। एडजॉइंट ऑफ ए अभी आपने निकाला पाँच तीन नौ, पाँच माइनस का तेरह और एक, और पाँच ग्यारह माइनस का सात, ये हो गया आपका। अब देखना दोस्त, आप जानते हैं यहाँ पर लिख लेना, इसलिए क्या हो जाएगा ए एक्स बराबर का बी, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा दोस्त, ए इनवर्स हो जाएगा बी, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स बराबर ए इनवर्स आपने अभी निकाला वन बाई चालीस और पाँच हो जाएगा तीन नौ पाँच पाँच माइनस का तेरह ग्यारह एक माइनस का सात, और बी आपका जो कांस्टेंट था पाँच माइनस का चार और तीन। मल्टीप्लाई कराना आप जानते हैं कैसे होगा, देखना। एक बटे चालीस भाई लिख लो क्योंकि कैलकुलेशन इजी करना है। पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, माइनस लग जाएगा क्योंकि यहाँ पर देखो तीन चौके बारह, बारह हो गया, नौ तरीक का सत्ताईस प्लस का ट्वेंटी सेवन हो गया, पाँच पच्चीस पच्चीस ट्वेंटी फाइव हो गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तेरह चौके बावन तो प्लस का बावन हो गया, एक तिहाई तीन प्लस का तीन हो गया, पाँच पच्चीस पच्चीस ट्वेंटी फाइव हो गया, ग्यारह चौके चौवालीस माइनस का फोर्टी फोर और माइनस का इक्कीस, ये हो गया आपका। आप देखना एक्स बराबर एक बटे चालीस तो हो जाएगा, पच्चीस सत्ताईस कितना हो जाएगा, पच्चीस पच्चीस पचास दो बावन, और बावन में से जब बारह जाएगा तो होगा चालीस, ठीक है, हो गया ना। अब देखना यहाँ पर देखो पचपन, बावन और तीन पचपन, पाँच साठ सत्तर अस्सी तो एट्टी हो गया। यहाँ पर देखना चौवालीस एक पैंतालीस, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होगा, पैंतालीस हो जाएगा, चालीस बीस साठ पाँच पैंसठ। अब पैंसठ में से पच्चीस जब घटाओगे तो कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा, वो भी कितने, किसका चालीस, माइनस का चालीस होगा, ठीक है, माइनस का चालीस होगा क्योंकि ये बड़ा है।
एक्स को हम लिख क्या सकते हैं, एक्स वाई जेड, आप जानते हैं कहाँ से, देखो ये एक्स बराबर कितना एक्स वाई जेड है, इक्वल लगा लो, ठीक है, बराबर कितना हो जाएगा चालीस बटे में चालीस हो जाएगा कि नहीं, क्योंकि ये मल्टीप्लाई कराएंगे सारे एलिमेंट में होगा, सारे एलिमेंट में होगा, तो अस्सी बटे में चालीस और माइनस का चालीस बटे में चालीस, तो क्या आएगा ये देखना, एक्स वाई जेड जो आपका आएगा, कट गया एक आया, चालीस दुनाई अस्सी दो आया, चालीस एक कम चालीस माइनस का एक आया, तो एक्स बराबर एक, वाई बराबर दो, जेड बराबर माइनस का वन, तो कितना हो जाएगा, तो एक्स बराबर लिख लो वन, वाई बराबर लिख लो दो और जेड बराबर लिख लो माइनस का वन, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये तीनों क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना जरूर, ठीक है दोस्तों, सपोर्ट करना जरूर। ग्यारह बारह तेरह मैंने बता दिया आपको। चौदह नंबर क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, आप लगाना, इसी तरह का क्वेश्चन हैं, जरूर आएगा समझ में आपको, ठीक है। पंद्रह और सोलह दो क्वेश्चन बचे, मैं आपको प्रीवियस नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा, उसके लिए नो प्रॉब्लम। तो ये क्वेश्चंस आप लगाइए, इसमें भी एक क्वेश्चन दिया था टेन नंबर, वो भी आप लगाइए, इसमें थ्री फोर दिया गया था उसको भी आप लगाइए, सभी वीडियोस को देखिए तभी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो अगर समझ में आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, जिससे कि और अधिक बच्चे हमसे जुड़ पाएँ और आपको रेगुलर कंटेंट मिलता रहे। तो सपोर्ट जरूर करना, ठीक है दोस्त। तो जय हिंद जय भारत, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद जय भारत।